हेलो दोस्तों, अगर आप वीवो का मोबाइल यूज करते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूँ जो बहुत लोगों को आ रही है। तो आपका फ़ोन अगर स्लो चलता है, हैंग करता है या फिर बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है, तो आज का वीडियो देखने के बाद जो आपकी इन प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिलने वाला है। क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कई बार दोस्तों आपका फ़ोन software अपडेट मांगता है, पर दोस्तों आपको पता ही नहीं होता है कि मेरा फ़ोन में software update हुआ है कि नहीं, या फिर किस तरीके से आप अपने मोबाइल में software को अपडेट कर सकते हो। तो अगर दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ आप अपने वीवो के मोबाइल में लेटेस्ट वर्जन के software को अपडेट कर पाओगे। तो कैसे करोगे इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों software को अपडेट करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, जहां से दोस्तों आप software वाले पेज पे डायरेक्टली रीडायरेक्ट कर जाओगे। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही दोस्तों आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा U20 का, ठीक है। तो मेरे पास U20 का मोबाइल है तो मैं उसमें ही बताऊंगा। आपके पास you series का कोई भी मोबाइल है तो वो आप इजीली यहाँ से ढूंढ सकते हो, सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है download का, ठीक है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस download पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में ये जो software है download होना स्टार्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इस software को पहले ही download करके अप्लाई कर चुका हूँ, इसीलिए दोस्तों मैं इस वाले software को download नहीं करूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होगे आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे दोस्तों ये वाला software आपके फ़ोन में download हो जाता है, download होने के बाद दोस्तों सिंपली इस वाले software पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो software है आपके फ़ोन में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों सिंपली आप इस पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या होगा, आपका फ़ोन एक बार रीस्टार्ट होगा, I mean reboot होगा। रीबूट होने के बाद दोस्तों आपकी जो कई सारी प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि हैंग करना या फिर स्लो बैटरी चलना या फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो आपकी सॉल्व हो जाएंगी। अगर इसके अलावा भी दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके बता सकते हो, या फिर दोस्तों आप वीवो के किसी और मॉडल के बारे में जानना चाहते हो कि software को कैसे अपडेट करा जाए तो आप इस वीडियो पे कमेंट कर सकते हो, तो मैं आपके लिए उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा जिससे दोस्तों आप ये सारा प्रोसेस इजीली कर पाओगे। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना। तो मैं मिलता है किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।